बहुत बहुत आभार वेक्त करता हूँ मरी ने खुशी के बात है कि इतने बड़े समू को आज मुझे यहाँ स्वागत करने का आउसर मिला है जो साथ ही विजयी होकर के आए हैं बेश सभी अभिनंदन के अधिकारी है लेकिन जिन लाखो कार करता हूँ ने दिन रात परिशम किया है न उन्होंने दिन देखा न रात देखी और इतनी भैंकर गर्मी में हर दल के कार करता ने जो पुरुशार्थ किया है परिशम किया है मैं आज सम्विधान सदन के इस सेंट्रल होल से सर जुका करके उनको प्रणाम करता हूँ साथियों मेरा बहुत सवभाग्य है के इंडिये के नेता के रूप में आप सब साथियों ने सर्वसम्मति से चून करके मुझे एक नया दाईत्व दिया है और इसके लिए मैं आपका बहुत बहुत आभारी है ब्यक्ति के जीवन में एक मैं जवाबदारी का एसास करता हूँ जब 2019 में इस सदर में मैं बोल रहा था आप समने मुझे नेता के रूप में चुना था और तम मैंने एक बात पर बल दिया था विश्वास आज जब आप मुझे फिर से एक बार ये दाईत्व देते हैं इसका मतलब है कि हम दोनों के बीश हम अपस में विश्वास का सेत्व इतनों मजबूत है ये अतूट लिस्ता विश्वास की मजबूत धरातल पर है और ये सबसे बड़ी पूजी होता है और इसलिए ये पल मेरे लिए भाव करने वाले भी है और आप सब के प्रति चीतना धन्यवाद करूँ उतना कम है साथियों बहुत कम लोग इन बातों की चर्चा करते हैं साथ उनको शूप नहीं करता होगा लेकिन हिंदुस्तान के इतने महान लोकतंत्र की ताकत देखिए कि NDA हादेश में 22 राज्जों में लोगों ने उनको सरकार बना करके सेवा करने का मौकत थी हमारा यह एलाइंस सच्चे अर्थ में भारत की असली जो स्पिरिट है जो भारत का आत्मा है भारत की जड़ों में जो रचा बसा है उसका एक अर्थ में प्रतिवीम भाए है और मैं इसलिए कह रहा हूँ कि थोड़ी नजर करें हमारे देश में दस ऐसे राज्य जहां हमारे आदिवासी बंधों की संख्या प्रभावी रुप से है निरनायक रुप से है जहां इस अबादी आदिवासी की ज़्यादा है ऐसे दस राज्यों में से साथ राज्यों में एंडिये सेवा कर रहा है साथ्यों हम सर्वपंत संभाव के हमारे संविधान को समर्पित है और देश में चाहे हमारा गोवा हो यह हमारा नौर्थ इस्ठ हो जहां बहुत बड़ी मात्रा में हमारे इसाई भाई बन लेते हैं आज हम उन राज्यों में भी एंडिये के रूप में सेवा का आउसर हमें मिला हो साथियों प्री पोल एलाइंस हिंदुस्तान के राजनीति के इतिहास में और हिंदुस्तान की राजनीति में गडवंदन के इतिहास में प्री पोल एलाइंस इतना सफल कभी भी नहीं हुआ है जीतना की एंडिये हुआ और ये गडवंदन का बीजय है हमने बहुमत सर्वमत बहुत जरूरी होता है और मैं आदेश वासियों को यहां से विश्वाद दिलाना चाहता हूँ कि आपने जिस प्रकारत हैं हमें बहुमत दे करके सरकार चलाने का सवभाग्य दिया है यह हम सब का अदाईत को है कि हम सर्वमत का निरंतर प्यास करेंगे और देश को आगे ले जाने के लिए हम कोई कोड कसर नहीं छोड़ेंगे साथियों एंडिये को करीब करी तीन दसक हो चुके है एना आजहादी के 75 साल में तीन दसक एंडिये यह सामान निखटना नहीं है विविदता से भरे हुए अपनी लोकतांतरिक और सामाजी ग्रचना के बीच हुए यह तीन दसक की आत्रा एक बहुत बड़ी मजमूती का संदेश देती है और मैं आज बड़े गर्व के साथ कहता हूँ कि कसी एक समय वो था कि संगठन के कारकरता के रूप में इस एलाइंस का हिस्सा था जवस्ताओं से जुड़ा रहता था और आज सदन में बैठ करके आपके साथ काम करते करते मेरा भी नाता इसे तीस साल लगा रहा है और मैं कह सकता हूँ हकीकोंतों के तत्थों के अधार पर कह सकता हूँ यह सबसे सफल एलाइंस है हम गर्व से कहत रखने है कि पांच साल का टर्म होता है इस एलाइंस ने तीस साल में से पांच पांच साल के तीन टर्म सफलता पुर्वक पार किये हैं और एलाइंस चोथे टर्म में एंटर कर रहा है साथियों इस बात को जो राजलीती के विश्यशग्य है अगर मुक्तमन से मुक्तमन शब्द बहुत महत्पका है बे सोचेंगे तो पाएंगे कि एंडिये कि सत्ता प्राप्त करने का या सरकार चलाने का कुछ दलों का जमावड़ा नहीं है ये राश्ट पथम की मूल भावना से नेशन फर्टिप्रती कमिटेड वैसा ये समूव है और तीस साल का लंबा कालखन शुरू में साथ एसेंबल हुआ होगा लेकिन आज मैं कह सकता हूँ कि भारत के राजलितिक व्यवस्था में एक और्गेनिक एलाइंस है और ये मुल्य श्रदेय अटल्य वहरी वाजपाई श्री पकास सिंग्जी बादल श्री बारता भाकरे श्री जॉर्ज फनाडी श्री श्रद्यादव अंगिनत नाम में कह सकता हूँ इन लोगों ने जिस बीश को बोया था वो आज भारत की जनता ने विश्वास का सिंचन करकर के इस बीश को बटबुख्ष बना दिया है और हम सब के पास ऐसे महान नेताओं की विरासत है और हमें इसका गर्व है बिते दस वर्षों में हमने एंडिये की उसी विरासत उसी मुल्यों को लेकर देश निरंतर आगे बढ़ने का और देश को आगे बढ़ाने का प्रयासत उसे राजनीती के विश्ट्रस करेंगे तो देखेंगे कि एंडिये का जो लोग दिखते हैं न उसमें एक कॉमन चीज नजर आती है और वो है गुड गवर्णन्स इन सबने अपने अपने समय में अपने अपने कारकाल में जब जब जहां सेवा करने का मोका मिला है गुड गवर्णन्स इस देश को दिया है और इस पकार से एंडिये एक प्रकार से एंडिये कहते ही गुड गवर्णन्स यह अपने आप परियायवाची बन जाता है साध्यों हम लोगों के सभी के कारकाल में जब गुजरात में रहू हो रहा हूँ या बाबु हमारे आंदर में रहे हो या नितिजिने के लिए भरपूर सेवा कि हो हम सब के अंदर केंद्र बिंदु में हैं गरीब का कल्यां केंद्रस्तर रहा है और देश ने एंडिये के गरीब कल्यां के गुड गवर्णन्स के दस साल को देखा है इतना नहीं है मैं कह सकता हूँ देश ने से जिया है जनता जनारण ने सरकार क्या होती है सरकार क्यों होती है सरकार किसके लिए होती है सरकार कैसे काम करती है इसको पहली बार अनुभव किया है वरना जनता और सरकारों के बीच में एक खाई की व्यवस्था ही बनी हुई थी हमने उसको पाट दिया है हमने सबका प्रयास का मंत्र देश को नई उचाई पर ले जाने के लिए चरितार्थ करके देखा है साथियो एंडिये सरकार में हम अगले दस साल में मैं बहुत जिम्मेवारी के साथ कह रहा हूँ अगले दस साल में गुड़ गवर्णन्स विकास नाहरीकों के जीवन में क्वालिटी अफ लाइड और मेरा व्यक्तिकर दूप से एक बहुत बड़ा ड्रीम है मैं लोग तंत्र की समरुद्धी को जब सोचता हूँ तो मैं चाहता हूँ कि सामान्य मानवी के जीवन में से और खास करके मध्यमबर्ग उच्य मध्यमबर्ग उनके जीवन में से सरकार की दखल जितनी कम हो उतनी लोग तंत्र की मजबूती है और आज के टेकनोलोजी के यूग में बहुत आसानी से हम वरना एक दिन में दस काम हो तो दस अलग-अलगो सारी चीज़े मांगेगे हैं विकास का नया अध्याय लिखेंगे गुड गवरनस का नया अध्याय लिखेंगे जनता जरारदन की भागीदारी का नया अध्याय लिखेंगे और सब मिलकर के विक्सीज भारत के सपने को साकार करके रहेंगे साथ यह एंडी एक में और मैं अगर विस्तार से कहूं तो सदन में किसी भी दल का कोई भी जड़ प्रतिनिदी होगा मेरे लिए सब बराबर है जब मैं सब्ता प्रयास की बात करता हूँ तो मैं सदन में भी चाहिए वो लोग सभा हो या राच सभा हो हमारे लिए सब बराबर है और यही एक भाव है जिसके गारण तीस साथ से एंडी एलाइंस मजबूती के साथ आगे बढ़ा है अपना पराया कुछ नहीं है सब को गले लगाने में हमें कभी कोई कमी नहीं रखिया है उसी का परणाब है कि जनता का विश्वास भी जीत पाते हैं साथियों हमने दोहजार चोवी समय जिस टीम भावना से काम किया है और ग्रास्रूट लेवल पर किया है सिरफ फोटो आप किर्दान ने तक मिल करके हाथ हिलाएं और पर तुम तुमारे रस्ते में मेरे रस्ते सा नहीं ग्रास्रूट लेवल तक सबने मिल करके यह जो काम किया है और उसी ने हमें और्गेनिक अलाइंस का सामर्थ दिया है एक दूसरे का सहयोग किया है हर किसी ने यही सोजा जहां कम वहां हम अगर तो इस कमी है तो मैं आँगा मैं मैंनत करूँगा लेकिन तो मैं कमी नहीं रहने दूगा जहां कम वहां हम यह हर कारकरता ने जीकर के दिखाया है और तभी तो जीत आती है साथियों कभी कभी मैं कह सकता हूँ कि हमारा दस साल का अनुभव है भारत के हर खेत्र का और भारत के हर नागरिक का जो एस्पिरेशन्स है रीजनल एस्पिरेशन्स है बे और नेशनल एस्पिरेशन्स इसका एक अतूट नाता होना चाहिए इसके बीच में हवा तक गुजर न सके इतना जुड़ा होना चाहिए तब देश आगे बनाए साथियों इस सुनाओ मैं मैं कुछ उलेग जुरू करना चाहूँगा जो मेरी नजरी से मैंने देखा है दक्षीड भारत में एंडिये ने एक नई राजनीती की नीव मजबूत किया अब देखे काना टकाएं तेलंग रहा अब यह भी तो इनकी सरकारे बनी थी लेकिन पल भर में ही लोगों का विश्वास तूट गया ब्रह्म से लोग बार आ गए और एंडिये को गले लगा दिया करनाटक और तेलंगना में दोनों जगा दिया साथ यो तमिल नाडू मैं तमिल नाडू की टीम को भी बशाई देना चाहूँगा और वहां हमारा एंडिये समूब बहुत बड़ा भी है और कईयों को पता था कि हम एक साथ चित नहीं लड़ा पाएंगे लेकिन इस लड़ाई में हम साफ रहेंगे और मैंने बहुत से एंडिये के साथ ही तमिल नाडू मैं ऐसे हैं कि जिनका कोई उमिदवार नहीं था लेकिन इस जंडे को भूचा रखेने के लिए वो जीजान से जुटे थे और इतलिए आज तमिल नाडू में भले हम सीट नहीं जीत पाएं लेकिन जिस तेजी से एंडिये का वोटशेर बढ़ा है वो साप साप संदेश दे रहा है कल मैं क्याल लिखा हुआ है साथ यो पूड़ी शेरी हो केरला आप केरला है हमारे सेंकडों काड़करताओं के बलिदान हुए है UDF हो या LDF हो शायद हंदुस्तान के राजनितिक जीवन में है इतना जुल्म एक विचार धारा को लेकर के जीने वालोगों पर हुआ होगा तो सिर्फ मैं कह सकता हूँ केरल में हुआ है जम्मु कश्वीर से भी जादा हुआ है उसके बावजुद भी सामने कहीं विजय नजर नहीं आता था उन्होंने परिशम की पराकास्था में कभी पीछे नहीं रहे पीडियां खपा दी पीडियां खपा दी और आज पहली बार साउसद में केरल से हमारा प्रतिनी भी बन क्या है साथियों अरुनाचल में हमने लगातार हमारी सरकार बनती रही है और भारी समर्थन से बनती है सिक्किम में भी हमारे एंडिया की सरकार करीब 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 क्लीन स्वीप के साथ अरुनाचल क्लीन स्वीप आंध्र मैं अब बाबु को पूछ रहा था बोले हिस्टोरी के लिए सबसे हाइस जुट्री है और जो यहां दिखता है नहीं पवन यह पवन नहीं आंधी है आंध्र ने इतना बराज हमारे प्रतिक जन्मत दिया है हिंदुस्तान के लिए एक सामान्य मानुवी की विकास की जीजी विशा है उसका प्रतिक है और महाप्रभु जगनाथ और मैंने अनुवव किया हमेशा मैं हमेशा मानता हूँ इस्वर का नेक रूप होते हैं लेकिन जब मैं भगवान महाप्रभु जगनाथ जी को याद करता हूँ तो मैं हमेशा मानता हूँ यह गरीबों के देवता है और वहाँ जो क्रांती रूप पननाम आया है मैं इसे एक रिवोलुशन देख रहा हूँ और मैं इसके साथ कह सकता हूँ कि विख्सीज भारत का हमारा जो सपना है आने वाले पचीस वर्स पहले मैंने दस साल कहा था यह मैं पचीस साल कह रहा हूँ आने वाले पचीस सांग महाप्रभु जगनाज जी की कृपा से उड़ी सांग देश की विकास यात्रा के ग्रोथ एंजिन पर की एक होगा साथियों हम लोग जब चार जून के नतीजे चल रहे थे मैं तो अपने काम में कुछ वेस्त था बाद में फॉन्फे नहराज चुरू हो गए तो मैंने किसी को पूछा यार ये तो ठीक है आकड़े वाकड़े तो मुझे ये बताओ कि इवी एम जिंदा है कि मर गया क्योंकि क्योंकि ये लोग प्ताय करके बैठे थे कि भारत के लोगतंत्रों लोगतंत्र की प्रक्रियात्य प्रति कि बिस्वासी लोगों का उड़ जाए और लगातार इवी एम को गालिज देना और मुझे तो लगता था कि साथ इस बार वो इवी एम की अर्थी निक्याश जुलूस निकालेंगे लेकिन चार जुन शाम आते आते उनको ताले लग गए इवी एम ने उनको छूप कर दिया यह तताकत है भारत के लोगों की यह तताकत की निस्पत्त की यह भारत है भारत की तताकत है भारत की चुनावी तंत्र की प्युनावायों की और जब 29 में हम जाएंगे तो फिर से जाएद EVM को लेकर करके नाजनी की चुरुआ करेंगे लोकि इनके सुद्रे के दबाव नहीं बहुत कावब है आप देखिए चुनाव के समय मैंने पहली बार देगा है शायद हर तीसरे दिन इलेक्षन कमिशन के काम में रुकावट आये इसके लिए सुप्रीम कौड के दरवाजे खट-खट आये गए बाती बाती के अप्लिकेशन और एक ही टोली थी और लोग तंतर के प्रतिक दिनका भरो भार अभिस्वास ऐसे लोग सुप्रीम कौड का उप्योग करते हुए कैसे रुकावट डाले इसका अंदिरंतर प्रयास करते रहे और चुनाव आयोक की ताकत का एक बड़ा हिस्सा अधालतों में इस पी कबर्स में चुनाव के पी कबर्स में यानि कितनी निराशा लेकर के ये लोग मैदान में आये थे कि उन्होंने पूरा हमला उसी इंस्टिटूट पे लगा दो ताकि चुनाव के कोई भी परणाम आये हम दुनिया के सामने भारत को भी बड़नाम कर लें ये शड़ियंतर का हिस्सा था दोस्तों और कभी भी देश उनको माप नहीं करेगा साथियों इंडी गड़बंदन वाले जब ये इवी इनका विरोथ करते हैं तो मैं सिरफ एक चुनाव के रूप में नहीं देख रहा हूं मैं मानता हूँ ये लोग मन से पिछली शताबनी के सोच वाले लोग है टेक्नलोजी को हम महत्व न समते हैं तो टेक्नलोजी स्विकार करने को त्यार है और ये सिरफ एवी इम में दिखाई दिया ऐसा नहीं यूपी आई में दिखाया जब हमने कहा है कि हिंदुस्तान के लोग बिजिटल ट्रांचेक्शन करें ये फिंटेक के दुनिया में आज उदुतान का नाम हो गया मानने को त्यार रहे हैं आधार आज देश के पहचान बना है मैं तो देख रहा हूँ कि मुझे कई देश कहते हैं कि हमें आधार के पदर्दी से आगे बढ़ना है कि आप कैसे मदज कर सकते हैं उस आधार को रोकने के लिए सुप्रीम कौट में बार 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 जाकर के परिशानिया पता था यानि मूलत हर ये प्रगतिर के विरोधी, आधुनिक्ता के विरोधी, टेक्नोलोजी के विरोधी, इंडी एलाइंस हमने देखा है, साथ्यों इस देश के लिए ये भी चिंता का विश्व है, कि विश्व में भारत के लोगतंत्र की ताकत को कम आकने का प्रयाश, और कितना एक्स्ट्रीम है, मैं दुनिया में ढोल पीट रहा हूँ, कि हम मदर अप डेमोक्रेसी हैं, और ये दुनिया में जाकर बता रहे हैं, ने ने हमारे देश में तो डेमोक्रेसी जीसा कुछ नहीं क भारत के नागरीकों को चुनाव प्रक्रिया के प्रती अविस्वात पदा कड़े का जो उनका सडियंत्र है, मैं मानता हूँ कि अब दुनिया भी भारत के लोकतंत्री की विविदता, विशालता, व्यापकता, गहनता, इन सब को भी जानने समझने के लिए आकरशित होगी, ऐसे ही इस चुनाव के नतीजे में देख रहा हूँ, साथियो जब दोजार एक तारीकों मद्दान पूरा हुआ है, और चार तारीकों कहोंगी, इस बीच की चीजों को आप देखिए, योजना बत तरीके से देश को हिंसा की आग में जोकने का भाशा, बयान दिये जाने थ करना, कुछ लोग इस चीज को गंबीर नहीं लेते हैं, लेकिन ये बहुत गंबीर है, आप भारत के लोकतंत्र को पहले उसकी ववस्ता को अनाधर करते हो, अब परिणाम आने से पहले एक ऐसा माहूल बना दो, कि बस आग लगा देंगे, हर प्रकार जिन शब्दों का अर् का प्रयास किया, अरे चुनावे के ऐसा लोकोत सब होता है, कि जादा से जादा लोकों को हम जोड़े, तोड़ने के लिए नहीं होता है, लेकिन हर प्रकार से कोशिज ये ही की गया है, साथियों, मैं मानता हूँ कि ये, दोहजार चुबिस के लोक सबहा के चुनाव के जो नतीज़ है, हर परामिटर से देखेंगे, दुनिया ये मानती है और मानेगी, कि ये, एंडिये का महा विजय है, और आपने देखा, दो दिन कैसा चला, चैसे हम तो हार चुके, गये, सब चारों कर दो ये दिखता था, क्योंकि उनको अपने कारकरताओं का मोरल हाई करने के लिए, ऐसे कालपनी, परेव, ये करने पड़ रहे हैं, और साथियों, गढ़ बंदन के इतिहास में, अगर आपड़ों के हिसाब से देखें, तो ये सबसे मजबुत गढ़ बंदन की सरकार है, लेकिन, कोशिस है की गई कि इस विजए को स्विकार ने करना, उसको पराजय के छाया में डुबो के रखना, लेकिन उसके ऐसी चीज़ों की बाल मुर्ति हो जाती है, और हो भी गई, लेकिन देशवासी जानते हैं कि नहम हारे थे, नहम हारे हैं, लेकिन चार तारिक के बाद हमारा जो व्यहवार रहा है, वो हमारी वो पहचान बताता है, कि हम विजए को पचाना जानते हैं, हमारे समस्कार ऐसे हैं, कि विजए की गोद में उन्माद प्यादा नहीं होता है, और नहीं पराजित लोगों के प्रती उपहास करने के हमारे समस्कार है, हम विजए को भी पचाते हैं, और प्राजित का भी उपहास करने के विक्रुती हम नहीं पाते हैं, हमारे समस्कार है, अब किसी भी बालक को पूछो, कि मैं लोगसभा के चुनाओं के पहरे सरकार किसकी जी, तो कहेगा NDA, 24 के नतिज़ों के पात सरकार किसकी बनी, NDA, पर हरे कहां से भई, पहले भी NDA थी, आज भी NDA और कल भी NDA, आप सोचिए, दस साल बाद भी, दस साल बाद भी, कॉंग्रेस सो के आंकेड़ों को नहीं छुपाई, और अगर मैं, 14, 19 और 24, तीन चुनाओं को जोड़ करके कहूं, कॉंग्रेस के तिन चुनाओं जोड़ूं, तो इन तीन चुनाओं में जितनी सीटे ने मिली है, उससे जादा हमें इस चुनाओं में मिली है, और मैं साब देख रहाँ खाती हो, इंडी वालों को अंदाज नहीं है, वे धीरे धीरे पहले तो डूब रहे थे, अब तेज गती से ये गर्त में जाने वाले हैं, साथियों, इंडी अलाइंस वाले देश के सामान्य नागरिकों की जो समझ है, आज भी वो उसके सामर्थे को समझ नहीं पाए, या समझ ना चाहते नहीं है, भारत के सामान्य व्यक्ति की भी एक समझ है, और जो जमीन से जुड़ा रहता है नहीं, वो समझ को छूता है, समझता है, पैचानता है, वो बहाँ नहीं है, साथ में इन लोगों का जो बहवार रहा है चार तारीक के बाद, मैं आशा करता था, कि वे लोगतंतर का सम्मान करेंगे, लेकिन उनके बहवार चे लगता है कि शायद उनमें ये समस्कार आएं, इसके लिए मैं और इंतिजार करना पड़ेगा, और तो मैं ज़्यादा कुछ कहने सकता है, और ये वो लोग हैं, जो खुद की पार्टी के पी-म का अपमान करते हैं, इसके निर्णों को फार देते हैं, खुद के पार्टी को विदेशी में माना आजाए तो उसके लिए चैर नहीं होती थी, ये सारे द्रश आप देखें हैं, अब मैं समझता हूँ कि इन सारी स्थितियों मैंसे, हम लोकतंत्र की मजबूति हैं और जनता जमादन के परती आस्था, इसको हम, साथियों, लोकतंत्र हमें सबका सम्मान करना सिखाती हैं, विपक्ष मैं भी, जो सांसच जीत करके आए हैं, मैं उनको भी बदाई देता हूँ, और मैं पिछले दस वर्थ में एक चीज मिश कर रहा था, कि डिबेट, पार्टिसिपेशन, क्वालिटी अब डिबेट, मैं मिश कर रहा हूँ, लेकिन मैं आशा करता हूँ कब इस नया जो सदन बना है, वो कमी मुझे खलेगी नहीं, शायद हमारे साथी भी, राष्ट हीद की नियत के साथ सदन में आएंगे, और भने वो विपक्ष में बैठे होंगे, लेकिन राष्ट के विपक्ष में नहीं है, हमारे विपक्ष में है, राष्ट में थो हम सब एक ही पी सामें है, राष्ट में हमारे कोई पक्ष विपक्ष नहीं है, राष्ट में हमें 140 करोड है, और मैं आशा करता हूँ, कि वो राष्ट हीद की भावना को लेकर के, सदन में आएंगे, और सदन को सम्रुद्ध देने में, वे कुछन कोई योगदान करेंगे, सत्वे 24 का जनादेश, एक बात को बार-बार मजबूती दे रहा है, बार-बार मजबूती दे रहा है कि, देश को आज के वाँ तवरम है, सिर्फ और सिर्फ, एंडिये पर ही भरोसा है, और जब इतना अतूट विश्वास है, इतना भरोसा है, तो स्वाबाविक है, देश की अपेख्षाय भी भड़ेगे, और मैं इसे अच्छा मानता हूं, और हम सब का कर्तब ये भी मानता हूं, और इन अपेख्षायों को पूर्ण करने के लिए, और मैंने पहली भी कहा था, कि जो दस्वर्स हमने काम किया है, वो तो ट्रेलर है, और वो मेरा चुनावी वाक्या नहीं था, ये मेरा कमिट्मेंट है, हमें और तेजी से, और विस्तार से, और तेज गती से, देश के आकांशाओं को पूर्ण करने में, रत्ती भर्मी विलम नहीं करना है, जनता जनारण चाहती है, हम पहले से ज़्यादा डिलीवर करें, जनता चाहते हैं, हम खुदी हमारे पुराने रकोर्ड तोड़े, और मैं साथियों, एक तरफ एंडिये रखूं, दूसरी तरफ भारत के लोगों के सपने और संकल्पों को रखो, तो मैं कहूंगा, एंडिये, न्यू इंडिया, डेवलप इंडिया, एस्पिरेशनल इंडिया, और इसी केस, इसी सपने और संकल्पों को पूरा करना, ये हम सब का संकल्प भी हैं, कमिट्मेंट भी हैं, और हमारे पास रोड मैप भी हैं, साथियों, एंडिये ने हमेशा, करप्शन फ्री, रिफाम ओरियेंटे, स्थीर सरकार देश को दिये हैं, जब जब हमें अफसर मिला, हम लोगों ने काम किया हैं, उसके सामने, कॉंग्रेस नेटरूत वाली यूपिये, अब उन्होंने, पुरानी अपनी शबी सुधार निकले, नाम बदल लिया, लेकिन पहचान गोटालों की हैं, आए दिन गोटाले, यही पहचान देशी हैं, और नाम बदलने के बावजुद भी, और मैं कह सकता हूँ साथियों, इंडी एलाइंस वालों ने, एक व्यक्ति का उपोज करने के, वन पॉइंट एजंदा के कारण, देश की जनता ने उनको, ही उपोजिशन में बिठा दिया हैं, एंडी ए, विक्सित भारत, इस संकल्प को लेकर के चुनाओं में गया था, देश के लिए सकारात्मक्ष सोच को लेकर के गया था, देश की युवाश शक्ति के सामर्थ है का समझ करके, नए अवसरों को लेकर गये, देश को आगे बढ़ने की बात लेकर के गया था, जब की हमारे सामने जो लोग पे, वो भरम पहलाना, जूट पहलाना, यही गुमरा करने वाले काम, यही करते रहेते, अब एंडी ए और उनका कार्ण देखें, इवन नामांकन में जाएंगे, तो भी आपको देखेगा, उनका चुनाव प्रचार, उनका नामांता है, हम लोगों का एक-एक दरश्य देख लिज़, और उनका एक-एक दरश्य देखी, कितना बढ़ा अंतर है, हर चीज में, उनका करेक्टर दिखाई देता है, और क्या रहा, फोटोगाप के लिए तो उनका एक दरश्य देखाई कर दिया है, लेकिन कितने ही राज्यों में, वो आपस में लड़ते रहे हैं, चुनावी जंग में, एक दूसरी की पीट में चुरा बंपे रहे हैं, और आपस कीमोओं रहे हैं, यह भी खेल खेला, और अभी तो चुनाव पुनावी ज़िए शुरू कर दिया, कि यह तो हमारा एलाइंस लोकसोभा के चुनाव के लिए इसा, बाद में नहीं है, यह भी शुरू कर दिया, याने मैंने बहुत पहले कहा था कि आप देख लेना चार जून के बाद बिखराव शुरू हो जाएगा और वो शुरू हो चुका है इसका मतलब यह हुआ कि वो सिर्फ पर सिर्फ सत्ता सुख के लिए एक दुसरे का साथ देने की कोशिश करते थे लेकिन उनमें उनका अगर स्वार्थ निस्टिर होता तो तो साथ देना वरना नहीं देना एक करक्टर था साथियों ये लोग कितने ही बड़े चूठे बोलते रहे हैं और आप देखिए चुनाओ के समय उन्होंने देश के सामाने नागरी को गुम्रा करने के लिए जो परचिया बाटी कि ये देंगे और वो देंगे और टिकना देंगे फलाना देंगे दो दिन से मैं देख रहा हूँ कि कॉंग्रेस के दफ्तरों पर लोग कतार लगा के खड़े हैं कि ये परचिया एक लाग रुपया कोहां है लाओ भई मांग रहे हैं लोग यानि आपने जनता जनादन के आखों में कैसा दो उनको ब्रमित किया कैसी आखों में दूल जोग दी क्यों बेचारा समय नागरी कि मान के चलता नहां भई चार जून के बाद रुपया मिल जाएगा इसलिए वो जाके खड़ा रहे गया और अब उसको धका मारा जा रहा है डंडे मारे जा रहा है वहां से निकाला जा रहा है अब इस प्रकार का चुनाव ये अपने आप में देश के गरीबों का अपमान है हमारे देश के सामान नागरी का अपमाना है और कभी भी देश ऐसी हरकतों को न भूलता है नहीं कभी माप की ये बिना माप को भी करता है साथियों हमारे लिए संतोष की भावत है कि हमें कमिट्मेंट से काम कर रहे है दस साल में हमने पचीस करोड गरीबों को गरीबी से बाहर निकाला है गरीब कल्यान का एक सुरक्षित मजबूत कबच दिया है हमने उसको और उसके अंदर भी एक नए एस्परेशन पाता हुए कि हाँ अब मुझे गरीब नहीं रहना है और उसके लिए मुझे से जो हो सकते हैं मैं हर अवसर का फायदा उठाऊँगा तीन करोड गरीबों को घर यह ऐसे कहने का अकड़ा नहीं है जी कितनी महनत पढ़ती है मुझे मालू है लेकर हम सफलता पुर्वक इसको कर पाए है चार करोड लोगों को दे चुक है तीन करोड का हम संकल्प लेकर के आज से आगे बढ़ेंगे यह यह भी हिम्मत है कि चार करोड देने के बाद जिन परिवारों का विस्तार हुआ है जरुरत पड़ी है और राज्यों की भी उसमें इच्छा है तीन करोड नए घर बनाने का संकल्प सत्तर वर्ष के आउसे उपर के वेक्तियों को नागिल्गों को पांच लाग रुपे तक इलाज के लिए मुफ्त इलाज की व्वस्ता मुद्रय उद्दा के तहट हमारे नौ जवानों को कारोबार के लिए बिस लाग तक करें उनकी बैंक से उनको लोन मिले इसकी व्वस्ता इस मैं समझता हूँ कि वाइदा हमारे पीसरे कारकाल की यह गरंटिया सब मैं तो भी बताता नहीं हूँ लेकिन इन गेरंटियों के प्रति हम कमिटेड हैं और उसे पूर्ण करने के लिए हम कोई कमी नहीं रखेंगे साथियों गडीप का ससक्तिकर और मिडल प्लास को सुवीधा यह हमारी प्राफ्पिक का है क्योंकि मध्यंबर्ग अब इस देश का एक बहुत बड़ा चालक बर भारत की ग्रोस स्टोरी में यह ऐसे ऐसे नए फोर्सिस में देख रहा हूँ जो हमारी बहुत बड़ी शक्ति बनने वाले है और इसलिए हम उस पर भी उतना ही और मिडल प्लास की बचत कैसे बढ़े सेविंग कैसे बचे बनने उसके लिए क्वालीटि अफ लाइफ के लिए हम क्या कर सकते हमारी योजराओं का विस्तार कैसे किया जाए हमारे नीव निती नियमों में बड़लाव कैसे किया जाए उस पर भी हमाने जिवालत दिनों में कामता है साथियों पंचायद से पार्लामेंट तक हमारी नारी शक्ती की सक्रिय भागीदारी है यह हमारा कमिट्मेंट है और हमने हमारे पिछले कायरकाल में नारी शक्ती बंदन अधिनियम करके उस बात को हमने आगे बढ़ाया है और वो दिन दूर नहीं होगा जब हमारे सदन में बहुत बड़ी ताजाद में हमारी माता ये बहने देश का नेतृत्व करती भी दिखाई देगी इस पूरे चुनाओं में हम सबसे ज़्यादा महिला उमीदवारों को टिकर देने वाली पार्टी रहे हैं ये हमारा कमिट है हमारी महिला सांसदों को जो आशिरवाद देश की जिनता ने दिया है मैं इसके लिए विशेश रुप्षून का आप खायर विश्पता का और साथ की आपने देखा होगा जी ट्वेंटी समीट में दुनिया के सामने एक विशेश लेकर करके हम बड़े आगरस से गई हैं और वो है एमपार्मेंट अफ विमेंट डेवलप्पेंट अफ विमेंट इन सारी बातों कुद हम परिशेट हैं हमने एक नया सित्थ किया है और हम जी ट्वेंटी समीट से भी इसको आगे बढ़ा रहे हैं विमें लेड डेवलप्मेंट एक बार हमारा इस प्रकार का कमिट्मेंट बनता है तो परिवर्तन बिल्कुल सापने जराता है सात्यों एंडी ये का ये कारका बड़े फैंसलों का है तेज विकास का है और अब हम समय घवाना नहीं चाहते कि हम पांच नंबर की इकोनामी से तीन नंबर की इकोनामी पर पहुंच रहे हैं और ये खाली पांच और तिन का अंकड़ा नहीं है उसके कारण जो अर्थ ववस्ता का कद बन जाता है वो सामान्य मानवी की आशा अकांचाओं को पुरी करने के लिए सरल्टा बढ़ जाती है देश के लिए जो जरूरत हैं वो आराम से पुरी करने का सामर्थ बन जाता है और इसलिए हम उस दिशा में बड़ी कोशिश करके आगे बढ़ना चाहते है राज्यों का सहयोग भी उसमें उतना ही मरत्वपूर है और भारत के समिधान ने हमसे जिस प्रकार का दिशान्देश किया है कोपरेटिव फैडलिजिम का लेकिन मैंने उसमें आगर रखा है कॉम्पेटिटिव कोपरेटिव फैडलिजम हमारे राज्यों के बीच में भी तंदुर स्पर्दा हो राज्यों और केंदर के बीच में भी तंदुर स्पर्दा हो हम अच्छा करने की स्पर्दा करे और उस दिशा में हम आगे बढ़ना चाते हूँ और हमने जिखा है कि जब मैं कॉम्पेटिटिव कोपरेटिव फैडलिजम की बात करता हूँ आपने जिखा G20 समय थे हम एक जगा पर कर सकते थे हम भी मालाई पहन करके फोटो निकल वा सकते थे लेकिन हिंदुस्तान के अने एक शहरों में दोसों से ज़्यादे मिटिंगे हुई और दुनिया पहर के निती निल्धार जो कहें G20 देश होगे और बागी भी 57 देश होगे वो हिंदुस्तान के कौने कौने में गए उनके देशों में जाकर भारत के विवित था भारत के विशालता इसकी चर्चा कर रहे है उनके लिए असर है हमने तो दिल्ली आकर के बापी जाते हैं पता ही ने था कि देश इतना बड़ा है तो यह अपनी एक काकत का परीचे हुआ है हमने कोविड में राज्यों के साथ कोपरेशन के साथ हमने जिस प्रकार से लड़ाई लड़ी और एक शुत्र में रहकर किलाई दल किसी का भी हो सरकार में लेकिन हमने इस काम को किया क्योंकि हमारा का कॉपरेटिव फेडरलिज्म के प्रतिक कमिट्मेंट है एक ऐसा मोडल है गवर्नांस का जिसमें राज्य भी उतना ही सकरियता से हमारे साथ जुड़े हुए है और दुनिया के लिए जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं उनके लिए गवर्नांस का एक ऐसा मोडल प्रसूत हो रहा है जिसका आप तो के स्टेडी के रुप में दुनिया के हैं निक उलिपर स्टेडी करना चुरू की है अब उसको हम आगे बढ़ाते हुए एस्पिरेशनल ब्रॉक की तरब ले जा रहे हैं ताकि हमारे ग्रास्रूट लेवल पर भी जो बीक एरियाद है जहां सुविधाय अभी सामान एवरेट से भी नीचे हैं उसको हम जल्दी से जल्दी उस्टेट की एवरेट तक लाना चाहते हैं जल्दी से जल्दी पहुंचाने वाला चाहिए सामान ने मानवी के मन को हमने इसे प्रेजिट में किया है और पुर्शार तो करके हमने उस दिशा में काम किया है पांच साल में हमें गतिशक्ती यह इस प्रकार के प्रेटफर्म पर जो काम किया है जो काम 6-6-8-8 मेने तक नहीं होता था वो आज 15-20 दिन में कर सकते हैं से टेक्नलोजी का उप्योग करके हम क्याम कर रहे हैं और यह जब होता है तो उसका मून फाइदा देश के नवजवानों के लिए रोजगार के अती अवसर बन जाते हैं उनके लिए जीवन में सिलेक्शन के लिए बहुत बना दायरा बढ़ जाता है और वो हमें सात्यों आज भारत दुनिया में विश्वा के लिए एक नया मैनुफेक्टिन हब के रुपे उभर रहा है और जब हम मैनुफेक्टिन हब कह रहे हैं तब सिर्फ इलेक्रोनिक गूर्ज या सर्विसिस के मैं बात नहीं कर रहा हूँ मैं फूट प्रोसेसिंग में भी आज दुनिया में बहुत तेजी से आगे बढ़ रहे हैं और वो भारत के किसानों को बहुत बढ़ी ताकत दे रहे हैं उसी प्रकार से स्पेश हो, आर्टिफिशन इंट्रिजिस हो, स्टार्ट अप्स की बात हो, स्कील जॉब अफर्चुनिटिस की बात हो आज भारत बहुत तेजी से आगे बढ़ेगा, बढ़ रहा है, ये मेरा विश्वास है साथ क्यों, मुद्रा योजना, ड्रोंदीदी, विश्व कर्मा योजना, इसने भी नई संभावनाओं को जन्म दिया है साथ क्यों हमारी संस्कूरती, हमारी विरास्वत, उसके प्रती हम जीतना ध्यान केंदर करेगे, दुनिया के लिए आकरशन का केंदर बनेगा और इसलिए हम उन दिशा में, और मैं मानता हूँ भारत के लिए एक तूरिज़ा में एक ऐसा एवन्यू है जो गत, सताग्दी में हमें कभी आक से लेकर के, पीछे के सो साल में कहूं, ऐसा आवसर नहीं मिला है, जैसा आने वाले पच्चीस साल में मिलने वाला है दुनिया, दुनिया भारत के तरफ मुड़ने वाली है अब हमारा काम है, हम इसके लिए आवश्यक व्यवस्ताओं को विक्सित करें, हमारी विरासत के परती हम, हमारा पर्येटन का विकास करते हुए, एक बिन बिन सिचुएशन का हम फायदा उठाए, और उसमें बहुत अधिक निवेश की संभावनाएं मैं देखता हूँ, और आज जो इंफरस्टेक्टर के ख्षेतर खुले है, इसका फायदा सुमें का है, एर वे हो, रेल वे हो, हमारे एक्स्प्रेस वे हो, यह हमारा याताद जितना बहतर हो, और हमारा डिजिचरल करेक्टिविटी का जो काम है, यह इसके लिए एक बहुत बड़ा पोजिटिव ग यूग में प्रवेश रही है, जिस समय और योगी क्रांती हुई है, उस समय हम गुलामी के दौर से गुजर रहे हैं, तो और योगी क्रांती का जितना फायदा लेना चाहिए हम नहीं ले पाई हैं, अब एक नया यूग शुरू हो रहा है, हरित यूग, ग्रीन एरा, भारत के पास बहुत संभावना है इसका नित्रुत्व करने के, और हम इसके लिए आने वाले दिनों में ग्रीन हैड्रोजन की बात हो, ग्रीन एनरजी हो, या ग्रीन जॉब्स हो, या ग्रीन मोबिलिटी हो, इन सारे विश्यों को हम इतनी तेजी से आगे बढ़ाना चाहते हैं, ताकि इस हरीत यूग का नेत्रुत्वा, दुनिया में भारत का सामर्त सिद्ध कर दें, यह हम चाहते हैं, साथ यह इसी सिल्सेले में, इस पांच जून को जब परियावरान दिवस था, चार जून को नतिज़े आ गए थे, तो उसी दिन मेरे मन में एक विचारा है, कि कारकम पांच जून को हमने आरम किया, एक पैड मा के नाम, हर किसी को मा के पती सर्दा होती है, और मैं भी देश वासियों को कहूंगा, कि आने वाले समय में, कभी आपकी माताजी का जन्म दिन हो, क्या कोई और सुब दिन हो, जिवीद हैं, तो साथ लेकर जाईए, उनकी फोटो आप सोचल मीडिया में अपलोड कीजिए, और मा नहीं है, उनकी फोटो रख करके एक पैड लगाईए, और वो अपनी मा का भी सम्मान होगा, और धर्ती मा के सेवा होगी, हम इन दो माताओं भी सेवा करें, साथियों, एंडिये अब भारत आइसोलेशन में नहीं जी सकता, वैश्विक परिवेश में भारत की भूमी का दिनों दिन भहुत बढ़ती चली जा रही है, 2014 में जब हैंडिये की सरकार बनी, पूरे विश्व में उसी एक पल से एक नया जिग्यासा प्यादा हुई, थोड़ी आशा के संकेत उनको नजर आने लगे, और फिर उस बढ़लाव बहुत बड़ा तेजी से आया, और पिछले दस वर्ष में भारत ने जिन कामों को बढ़ लिया है, आज भारत की छबी विश्व बंधु की बन चुकी है दोस्तों, विश्व हमें एक बंधु के रुपे स्विकार कर रहा है, और जब दुनिया हमें विश्व बंधु के रुपे स्विकारती है, तो हमारी बैस्विक जिम्मेवालियों को भी, हमने हमारे आने वाले रोड मैप में महत्वत देना ही होगा और भारत की सथल विदेशनिती ने अच्छे परणाम भी दी है हमने हर संकट को उस प्रकार से हैंडल किया जिस प्रकार से मानवी मुल्यों को हमने प्रात्फिकता दी उसका परणाम है कि सामान ने मानवी के मन में ये विश्व बंधू वाला भाव बहुत मजबूत हुआ और भारत का सेवा भाव का जो करेक्टर है उसको विश्व ने पहचाना है चाही उक्रेन का संकट हो चाही अफगानितियान का संकट हो हर हमारे लोगों को बचाना हो हमने किसी भी इक में हमने कोई कमी नहीं रखी है और सातियों ये स्वंता की कारण भारत में निवेश की संभावना ये बहुत बढ़ने वाली है मैं राज्यों से भी कहूंगा कि आप प्रगति सिल नीतियां बनाकर रेडी रहे है विश्व आज आपके आंगन पे दरवाजे पर दख्सक दे रहा है और जो राज्य जाना फष्ट नीतियों के साथ आएगा जो राज्य उन कम्पनियां भी दे जाने वाले लोगों को ठीक से हैंडल करेगा उसको बेनिफिट मिलने ही वाला है और भारत ने जो नीतिया बनाई है भारत ने जो वातान बनाया है उसका लाप भारत के हर राज्य को मिलना चाहिए और उद्धिशा में हम तेजी से काम करना चाहते हैं साथियों हमने जी ट्वेंटी समिट में देखा है दुनिया का भारत के प्रती नजर्य बढ़ला है जो लोग इन चीजों को मैलूट ले देखते होगा उनको पता होगा कि जी ट्वेंटी एक प्रकार से कई संकटों से बुजर रहा था उतार चड़ाव आते रहते थे विखराव भी नजर आ रहा था लेकिन भारत में जी ट्वेंटी आने के बाद नए प्राण से भर गया है नया सामर्था आ गया है और ये भारत की ताकत है को उसने पुरे विश्व को जोड़ने में जी ट्वेंटी के माद्यम से बहुत बड़ा काम किया है और उसके इन दिनों भी ये जो परिणाम आये इसके बाद मेरा काफी समय विदेश के सरकारों से फोन अभिलेंदर स्विकार करें में गया और शायद में जेना 14 में 19 में भी ऐसा अनुभव नहीं था जितना इस बाहर फ्लो है दुनिया के करीब करीब अब नाम ले उसने भारत को सुबेशा वेक्तगी है या बात करने के कोशिश की है यानि ये वैस्विक जो हमारा ताकत है उसका परिचे करवा रहा है और उसके कारण में मानता हूँ कि वीश्व में हमारा सम्मान और साथ-साथ भारत में निवेश ये दोनों संभावनाएं बढ़ रही है साथ जो हमारे संभिधान का अच्चतरवा बर्ष है हम चाहते हैं कि संभिधान हमारी समायदेनी सवस्ताओं का सरॉक्ष भर इसके मातरगे लिए है ऐसा नहीं कोई अघालत में धाराओं का उप्योग करके काम करने के लिए नहीं है ये एक हमारी भावना है हमारा स्पीरिट है और हमें इस 75 साल को ऐसे मनाना है ताकि हम सम्विधान के स्पिरिट को जन जन तक पहुँचाएं हर जन को सम्विधान की जो भावना है कर्तबे की भावना है अनेक बात भी ऐसे इस बात है उसका बड़े उद्धिशा में हम काम करना चाहते हैं साथियों चत्रपती सिवाजी महराच के राजजया भीशेक के 350 वर्ष के उत्सों में देश आजरंगा हुआ है और हम अमारे लिए सबसे बड़ी प्रेणा है जो दुश्में राष्ट प्रफम की भावना है चत्रपती सिवाजी महराच को याद करते ही राष्ट प्रफं की भावना हमें मजबूती देती हैं और इसलिए हम देश में इसी एजेंडर को आगे रखते हुए और जब इसी समय यह साथे तिन सो साल का परवाया है तो हम हमें अपनी पॉलिशी और परफॉर्फॉर्मंस और सामान्य मानवी का जीवन बहतर करना है उसमें जरा भी बिलम नहीं करना है साथियों विकास की सारी तैयारियां रोड मैप लेकर को हम चलेंगे ही चल रहे हैं लेकिन साथ साथ हम नहीं नहीं सांसद आये हैं कुछ पुराने सांसद है कोई ज्यादा अनुभवी सांसद भी है आप देखते हैं कि इन दिनों पिछले दो दिन से आप टीवी पर देखते होंगे एक भी सच्चा ही मुझे उसमें नहीं नहीं आई कोई ये कह रहा है कोई वो कह रहा है सब मैंने कि कहा विज़र पूछो ते जानकर इलाते कहां से गबगोले चला रहे हैं किसी के खाते में कुछ भी डाल करके चल रहा है मतलब ये थोड़े दिन क्योंकि दस साल से ऐसे अउसर नहीं मिले है तो शायद ये उबाल जड़ा जादा रहेगा लेकिन आप मान के चलिए जी ऐसे लोग कोई पहुंचेंगे बस सब मेरा अच्छा सबंद है मंत्री में आपका नमबर कर सकता हुआ हमें भी पता नहीं होता है यार हो सकता है मिनिस्टर बनने का ही रास्ता होगा तो हम भी गल्ती से उसका हाथ पकड़ लेते हैं और उसका नहीं किस खाई में डूबो देता है कभी कभी तो सायद आप तो टेक्नोलोजी ऐसी है कि हो सकता है मेरे सिगनेचर से कोई लीस्ट बाट निकल जाए कि ये मंत्री बन गए हो सकता है कोई बुद्धिमान डिपार्टमेंट भी बाट दे तो आज कर कई लोग सरकार बनाने में लगे हुए है मंत्री पद बाट रहे हैं पद बाट रहे हैं व्यवस्ता बाट रहे हैं मैं आपसे आगरपुर्व कहता हूँ और जो मोदी को जानते हैं ये सारे प्रयास निरर्फक है वे हाँ भी किसे घब फोर आजाए तो दस पर बेरिफाइक कीजिए कि जिसने फोन किया है वो सचमुच में ऑथोरिटी है अधर बाट कोई भी कहा है आपको नाम हो गया है सुवे परिवार को बिला दीजिए शपस हमारों में आ रहा है हो गया तो ऐसी घब बाजी करने वाली एक बहुत बड़ी फोज रहती है कुछ लोग आदतन करते रहते हैं कुछ लोग मजगाती इसले करते हैं और कुछ लोग बदिराद्य से करते हैं मेरा सभी सांसदों से आग रहा है कि हम इन सारे सरियंत्रों का शिकार न बने दूसरा हमारे जो इंडी अलाइंस वालों ने इस चुनाओं में ठेक न्यूज में एक्स्परटाइज कर लिया है डबल पिएचरी कर लिया है उन्हों ने वो शायद इसका भरपुरूप्यों करेंगे हम कृपा करके इन चीजों से दूर रहें यह जो टीम बैठी है वो अनुभवी टीम है मुझे भी सही सला देने वाली टीम है और इसलिए टीम मिलकर के बहुत सही निरने करने वाली है कृपा करके ब्रेकिंग दूस्ति के अधार पर देश चलेगा नहीं यह मान के चलिए साथियों विश्शित भारत का संकल पर लेकर करके हम चले हैं तीन नमर की इकनोमी पहुँंच रहा मैं जानता हूँ निश्शित रोड में आपके साथ इसको हम पार करने वाले हैं और मैंने पहले भी कहा था कि मेरा पलपल देश के नाम है मेरा पलपल आप लोगों के नाम है मैं 24 by 7 आवेलेबल हूँ हमें मिल करके देश को आगे बढ़ाना है फिर से एक बार आप लोगों ने मुझे पर जो विश्वाद जताया है जो प्यार दिखाया है और जो समर्थन दिया है वाकई मैं मानता हूँ भारत के लोगत तन तक ये बहुत बड़ी ताकत है मैं जीतना आपका आप हर वेक्तिकर उतना कम हो और मैं भी स्वाद दिलाता हूँ कि मैं आपकी आशा आप एक्षाओं को पूरी करने में परिश्ण करने में कोई कमी नहीं रखना मेरे लिए जन्मा सिर्फ और सरफ वन लाइफ वन मिशन और वो है मेरी भारत माता यह मिशन है एक्षो चालीस करोर देश वाद्चों के सपनों को पूरा करने के लिए खब जाना यह मिशन है एक्षो चालीस करोर देश वाद्चों को हजार साल की मुसिबतों से जो गुजरी की पीड़ी दर पीड़ी हैं उसे मुक्ति दिला करके सम्मान के साथ विश्व में हैं मेरा हर देश वाद्ची दुनिया उसे देखें उसका मन कर जाएं काश हिंदुस्तान का है अरे नेजर मिल जाए तो अच्छा होगा यह मैं स्लिति पादा करना है उसका मन लालाईद होना चाहिए हिंदुस्तानी है अरे अजरा हाथ में लालू कुछ एनर्जी मुझे भी आ जाए मैं देश को इस सुचाय पर ले जाना चाहिए और साथियो मुझे पक्का विश्वास है आपका साथ आपका सयोग आपका आनुभव बहुत बड़े परणा प्रामों की संभावना ही लेकर के आया है लोग सभा का एक गठन उन सभी आकांशाओं को पूरा करेगा मैं फिर एक बार आप सबता रदय से बहुत बहुत धन्यवाज करता हूं